जिस दिन से आपके अंदर अपने लच्छे को पाने की जीत आ गई, फिर समझ लेना आपके सफल होने का राश्ता खुल गया। जिसने संसार को बदलने की कोशिस की, वो हार गया, और जिसने खुद को बदल दिया, वो जीत गया। कभी हार मत मानो, क्या पता कामियाबी आपकी एक और कोशिस का इंतजार कर रही हो। खुवाइसों के काफिले भी बड़े अजीब होते हैं, ये गुजरते वहीं से हैं, जहां राश्ते नहीं होते। अपना सुकून अपने आप में ढूनो, दूसरे तो सिर्क निरास ही करेंगे। सफलता हमारा परिचय दुनिया को करवाती है, और सफलता हमें दुनिया का परिचय करवाती है। अपने राश्ते खुद चुनिए, क्योंकि आपको आपसे बेहतर और कोई नहीं जानता। दुनिया की सबसी अच्छी किताब आप हैं, खुद को समझ लिजिए, सब समस्याओं का समाधान हो जाएगा। अपने विश्वास को अपने भए से बड़ा होने दो, विश्वास कीजिए, सफलता निकट होगी। महानता कभी ना गिरने में नहीं है, बलकि हर बार गिरकर उठ जाने में है। जीवन में कटिनाईयां हमें बरबाद करने नहीं आती है, यह हमारे छीपे सामर्त और सक्तियों को बाहर निकालने में हमारी मदद करती है। लच्चे पर आधे राश्ती तकर जाकर कभी वापस न लोटें, क्योंकि वापस लोटने पर भी आधा राश्ता पार करना पड़ता है। कुछ अलग करना है तु, भीड से हटकर चलो, भीड साहस तु देती है, पर पहचान छीन लेती है। सफलता अंतिम नहीं है, असफलता घातक नहीं है, या आगे बढ़ते रहने का साहस है, जो माइने रखता है। सफलता सिर्फ सपनों के लिए मत बनों, बल्कि उनके लिए भी बनों, जो तुमारा मजाक व्लाते हैं। तुमारा सबसे बड़ा दुश्मन, तुमारा खुद का आलस है। छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, तूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। वक्त के साथ चलना जरूरी नहीं, सच के साथ चलिए, एक दिन वक्त आपके साथ चलेगा। आस्मान भी मिलेगा बस सूरत से उलजने का साहस हो या मुकदर कुछ नहीं उखाड सकता अगर अपनी मिहनत में दम हो अच्छी जिन्दगी जीने के दो तरीके हैं जो पसंद है उसे हासिल करना सीखलो या फिर जो हासिल हुआ है उसे पसंद करना सीखलो कोई भी इंसान जन्म से नहीं बलकी अपने कर्मों से महान बनता है अगर आपकी दिशा सही है तो फिर चिंता की बात नहीं आपको बस इतना करना है कि आप चलते रहें जिन्दगी जीना असान नहीं होता बिना संगर्ष के कोई महान नहीं होता जब तक न पड़े हतोडे की चोट पत्थर भी भगवान नहीं होता सब बर इंसान के पास एक ऐसी चीज है जिसके जरियों कुछ भी हासिल कर सकता है तकदीर भी बदलेगी पसीने की स्याई से जो लिखते हैं अपने इरादों को उनके मुकदर के पन्ये कभी कोरे नहीं हुआ करते जो लोग असपल होने से डरते हैं वे कभी भी सफलता की खुशियों का अनुभव नहीं कर सकते हैं धैर यही है जो जिन्दगी की किताब के हर पन्ये को बांध कर रखता है इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिस करने वाले छोड़ देते हैं अगर परमात्मा तुमें कश्ट के पास ले आया है तो अवस्य ही वो तुमें कश्ट के पार भी ले जाएगा जो उड़ने का सोक रखते हैं वो गिरने का खौप नहीं रखते जीवन में प्रयास सदैव कीजिए लच्छ मिले या अनभव दोनों ही अनमोल हैं जिसका उदय निश्चित है उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती कभी कभी कटिन परिष्टितियों को टालने की नहीं बलकी उनका सामना करने की जरूरत होती है तभी आपको परमानंद की प्राप्ती होगी जिन्दगी में एक ऐसा उद्देश से होना चाहिए कुछ कर गुजरने वाले लोग मांगने पर नहीं सुबच जागने और मिहनत करने पर विश्वास करते हैं लोगों को अपने सपने मत बताओ बस उन्हें पूरा करके दिखाओ क्योंकि लोग सुनना कम और देखना ज्यादा पसंद करते हैं खुद को इतना मजबूत कर कोई क्या तुझे डराएगा कर होसला बुलंद इतना जिससे हर एक तेरे सामने सर जुकाएगा एक दीपक खुद नहीं बोलता परकास उसका परिचय देता है आप भी बोलने के बज़ाए अपने ग्यान का परकास फैलाएं धैर ये बनाकर रखें और महनत करते रहें आपका किस्चा नहीं एक दिन कहानी बनेगी जिन्दगी में अगर आगे बढ़ना आए तो बहरे हो जाओ क्योंकि अधिकतर लोगों की बाते मनोबल गिराने वाली होती है मनजिल पर पहुचने के लिए काटों से घवराना नहीं चाहिए काटे ही एक ऐसा साधक है जो आपकी रखतार तेज करते हैं तुम पानी जैसा बनो जो अपना राष्टा खुद बनाता है पत्थर जैसा ना बनो जो दूसरों का भी राष्टा रोक लेता है जब मेहनत करने के बाद भी सपने पूरे नहीं होते तो राष्टे बदलीये सिद्धानत नहीं क्योंकि पेड भी अमेशा पत्थे बदलता है जड़ नहीं जो हो गया उसे सोचा नहीं करते जो मिल गया उसे खोया नहीं करते हासिल उन्हे होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते सफर में मुश्किले आये तो हिम्मत और बढ़ती है अगर कोई राष्टा रोके तो जुवरत और बढ़ती है अगर बिकने पर आ जाओ तो घट जाता है दाम अक्सर ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है निंदा से घवराकर अपने लच्छ को ना छोड़े क्योंकि लच्छ मिलते ही निंदा करने ये वालों का विचार बदल जाते है भीड हमेशा उस राष्टे पर चलती है जो राष्टा आसान लगता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि भीड हमेशा सही राष्टे पर चलती है अपने राष्टे खुद चुनिए क्योंकि आपको आपसे बहतर और कोई नहीं जानता है विश्वास में वो सकती है जिससे उजड़ी हुई दुनिया में प्रकास लाया जा सकता है विश्वास पत्थर को भगवान बना सकता है और अविश्वास भगवान के बनाई इंसान को पत्थर दिल बना सकता है